अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं Arzoo Ansari आज की इस नई वीडियो में आप लोगों को eid ki khushi के बारे में बताऊंगी, एक वाक़या सुनाऊंगी और इस वाक़ये में दो दोस्त हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को वाक़या सुनाती हूँ। एक लड़का था जिसका नाम था अहमद। अहमद आज बहुत उदास था क्योंकि उसके सबसे प्यारे दोस्त वक्कास ने ईद के लिए नए कपड़े नहीं बनवाए थे। अहमद वक्कास को ऐसे नहीं देखना चाहता था। उसने सोचा घर जाकर वो अपने अब्बू से इस बारे में बात करेगा। घर जाकर वो अपने अब्बू के आने का इंतज़ार करने लगा। नमाज पढ़ के अब्बू भी आ गए। अहमद भागकर उनके पास गया और सलाम करके उनके फ्रेश होने का इंतज़ार करने लगा। अब्बू जी, मैं कब से आपका इंतज़ार कर रहा था। अब्बू के बैठते ही अहमद बोला, पर अहमद के बोलने से पहले ही उसके अब्बू बोले, सब खैरियत तो है बेटा? अहमद ने कहा, जी सब खैरियत है। आपने मुझे वो हदीस सुनाई थी ना, जिसका मतलब ये था कि मोमिन एक जिस्म की तरह होता है, अगर उसके सर में दर्द होता है तो उसके पूरे जिस्म में दर्द होता है। अहमद जल्दी जल्दी बोला। तो अहमद के अब्बू ने कहा, जी बेटा सुनाई थी, पर अब क्या हुआ? तो अहमद ने कहा, अब्बू मेरा एक दोस्त है वक्कास, आपको पता है ना वो बहुत गरीब है। आज सब लोग नए कपड़े की बात कर रहे थे और वो एक कोने में उदास बैठा था और उसकी उदासी को देखकर मैं भी उदास हो गया। अब्बू ने कहा, अच्छा जी, तो इस वजह से मेरा मोमिन बच्चा उदास था। अहमद ने कहा, जी अब्बू, ईद तो खुशी का नाम है ना, जब सब खुश होंगे तभी मज़ा आएगा। मैं नए कपड़े पहनूंगा और वक्कास उदास होगा तो कितना बुरा लगेगा। अहमद की मासूमाना बातें सुनकर अब्बू को अहमद पर बहुत प्यार आया। उन्होंने कहा, हमें वक्कास को खुश करना है, तो ठीक है, हम रात को खाने के बाद वक्कास के लिए ईद के कपड़े लेकर आएंगे। अब खुश? अब्बू ने प्यार से कहा। अहमद बहुत खुश हुआ। रात को अहमद अपने अब्बू के साथ सुपरमार्केट से वक्कास के लिए कपड़े खरीद कर ले आया। सुबह होते ही अहमद ने अपनी अम्मी के साथ वक्कास के घर की तरफ रुख किया। जैसे ही अहमद वक्कास के घर पहुंचा तो उसने सुना वक्कास अपनी अम्मी से कह रहा था, मुझे कपड़े नहीं मिलेंगे तो मैं बाहर नहीं जाऊंगा। वक्कास की अम्मी कुछ देर तक खामोश रहने के बाद बोली, बेटा खुदा है ना, वो हमारी ज़रूरतों को ज़रूर पूरा करेगा। अहमद ने ये बातें सुनी और दरवाज़ा खटखटाया। वक्कास ने दरवाज़ा खोला और नए कपड़े देखकर खुशी से अहमद को गले लगा लिया। वक्कास की अम्मी अपनी आंसुओं को छुपा ना पाई। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल कर ली। इधर अहमद को ये लगा जैसे उसकी ईद हकीकी ईद है। अब्बू ने कहा था ईद का मतलब होता है खुशी, और आज अहमद बहुत खुश है। जिस तरह अहमद ने वक्कास के लिए नए कपड़े खरीदे ताकि वक्कास की ईद अच्छे से सेलिब्रेट हो सके, अब हम फ़िलिस्तीनियों के लिए कपड़े तो नहीं खरीद सकते, खाना तो नहीं दे सकते, मगर उनके लिए दुआ तो मांग सकते हैं। अल्लाह की बारगाह में उनके लिए हाथ तो उठा सकते हैं, उनके हक़ में दुआ तो कर सकते हैं। न जाने फ़िलिस्तीन में कितने लोग शहीद हो रहे हैं, ना उनको खाना मिल पा रहा है, ना पानी मिल पा रहा है, ना दवाई मिल रहा है, अच्छे से उनका इलाज भी नहीं हो पा रहा है। और आज हम नए नए कपड़े पहन रहे हैं, महंगे महंगे कपड़े पहन रहे हैं, अच्छा अच्छा खाना खा रहे हैं। अक्सर शादियों में इतना सारा खाना वेस्ट होता है और आज फ़िलिस्तीन में लोग भूख से मर रहे हैं, बच्चे कुपोषित हो रहे हैं और यहाँ मुस्लिम कंट्री हाथ पर हाथ रख के बैठी हुई है, कोई फ़िलिस्तीन का साथ नहीं दे रहा। तो मैं तमाम मुस्लिम कंट्री से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ आप लोग फ़िलिस्तीन की हेल्प करें। और मैं आप लोगों से भी कहना चाहती हूँ, आप लोग भी फ़िलिस्तीन के लिए दुआ करें। या अल्लाह फ़िलिस्तीनियों की मदद फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। आप लोग कमेंट में भी आमीन ज़रूर लिखिएगा। तो अगर आप लोगों को ये वाक़या अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।